Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Ontario में कोरोना वायरस के केसेस में कमी का सिलसिला जारी। सूबे के प्रीमियर ने बहुत से शोबों के लिए पाबंदी में नरमी का ऐलान कर दिया। कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद साठ हज़ार से तजावज़ कर गई। मुतासरा अफराद की तादाद साठ हज़ार सात सौ बहत्तर हो चुकी है। क्यूबेक हुकूमत की जानिब से मॉन्ट्रियल में कारोबारों को खोलने के लिए मज़ीद एक हफ्ते की तौसी। अस्पतालों में कोरोना वायरस के बढ़ते मरीजों की तादाद के पेश नज़र ये फैसला किया गया है। क्यूबेक भर के रिटेल स्टोर सरकारी तौर पर खुल गए। मालकान पुरउम्मीद हैं कि बाय लोकल कैंपेन जारी रहेगी। अमेरिका में कोरोना वायरस के मोहलिक तरीन वबा से 24 घंटे के दौरान 1015 अमवात हुई, जो एक महीने में यौमिया हलाकतों की सबसे कम तादाद है। चीन का कहना है कि अमेरिका अपनी नाअहली छुपाने के लिए इल्ज़ाम लगा रहा है। कोरोना वायरस से दुनिया भर में अब तक दो लाख से ज़ायद अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि मुतासरीन की तादाद छत्तीस लाख से तजावज़ कर गई है। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जानिब से कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले किसानों और ज़राअत के शोबे से वाबस्ता अफराद के लिए दो सौ बावन मिलियन डॉलर के रिलीफ पैकेज का ऐलान किया गया है। डेली ब्रीफिंग के दौरान उन्होंने बताया कि वफाकी हुकूमत की फंडिंग में सतहत्तर मिलियन डॉलर फूड प्रोसेसर्स के लिए रखे गए हैं ताकि वहाँ काम करने वाले अफराद की हिफाजत को यकीनी बनाया जा सके और इस तादाद कार में इजाफा किया जा सके।
The liberation of the Netherlands. On this we Today, we're announcing more than $77 million to support food processors during this crisis. This is money that they can use to purchase personal protective equipment for workers, adapt to health protocols, and support other social distancing measures. It will also help expand or adapt our processing capacity to increase the amount of Canadian products we make domestically.
जबकि 50 million dollar surplus food purchase programme के लिए रखे गए हैं और 125 मिलियन डॉलर दीगर उमूर के लिए रखे गए हैं।
We're launching a surplus food purchase program, starting with a $50 million fund. To help cattle and hog producers, we will launch a $125 million National Agri Recovery Initiative. Farms and processing plants are raising more animals than the system can process into things like steak and bacon because of COVID 19.
ट्रूडो का कहना था कि हुकूमत की जानिब से पहली कोशिश है, जबकि ज़रूरत पड़ने पर मज़ीद इमदाद की जाएगी।
So, with this funding, we're giving extra help to beef and pork producers so that they can adapt to this crisis.
This is an initial an investment, and if we need to add more, we will.
Multinational companies के मुलाजमीन के हवाले से एक सवाल के जवाब में ट्रूडो का कहना था कि हुकूमत सूबों के साथ मिलकर काम कर रही है ताकि मुलाजमीन को महफूज और खुश रखा जा सके। ट्रूडो का कहना था कि हम एक बड़े बहरान का सामना कर रहे हैं। उनका कहना था कि हमें ज़रूरत है कि हम लोगों को महफूज रखें और खाने से मुतालिक अशिया की सप्लाई को बरकरार रखें। ट्रूडो ने इस बात के इम्कान को भी मुस्तरद कर दिया कि हुकूमत शहरी इलाकों की मदद करने को तरजीह दे रही है।
We are, of course, supporting the provinces on uh, their initiatives to keep their workers safe. Uh, this is something that the federal government is happy to help with. Uh, indeed, uh, the responsibility is shared from the uh, owners and operators of the plants to the provincial government, but the federal government is uh, happy to be part of uh, creating solutions in this situation where we're in an unprecedented crisis. We need to keep people safe, but we also need to ensure uh, a supply of food for Canadians.
Canada में कोरोना वायरस से हलाक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद तीन हज़ार आठ सौ चौवन हो गई है, जबकि अब तक पच्चीस हज़ार सात सौ सत्तावन अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद साठ हज़ार से तजावुज़ कर गई है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद साठ हज़ार सात सौ बहत्तर हो चुकी है, जबकि हलाक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद तीन हज़ार आठ सौ चौवन हो गई है, जबकि अब तक पच्चीस हज़ार सात सौ सत्तावन अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। Canadian सूबे क्यूबेक में कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा केसेस सामने आए हैं, जहां मुतासर होने वालों की तादाद बत्तीस हज़ार छः सौ तेईस तक जा पहुंची है और क्यूबेक में हलाकतों की तादाद दो हज़ार दो सौ अस्सी हो गई है। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो अपने बच्चों को स्कूल भेजने पर गैर यकीनी का शिकार हैं। उन्होंने कहा कि मैं नहीं जानता कि अपने बच्चों को उस स्कूल में भेजूंगा जो कि इस सूबे में है जो कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर है। ट्रूडो के तीन बच्चे फ्रांसीसी स्कूल में ज़ेर तालीम हैं, जो इन दिनों कोरोना वायरस की वजह से बंद है। कनाडा के वज़ीर आज़म का कहना है कि इम्कान है कि वो बच्चों के स्कूल जाने का फैसला आखिरी मिनट पर यह देख कर करें कि क्लासेस का साइज़ क्या है और टीचर्स का रवैया कैसा है। ऑन्टारियो में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी का सिलसिला जारी है, जहां मुतासर अफराद की तादाद सत्रह हज़ार नौ सौ तेईस है, जबकि हलाकतों की तादाद तेरह सौ है। कोरोना से मुतासर होने वाले सूबों में अल्बर्टा तीसरे नंबर पर, जहां इस वक्त तक पाँच हज़ार आठ सौ छत्तीस अफराद मुतासर हो चुके हैं और वहां अमवात की तादाद पचानवे है। ब्रिटिश कोलंबिया में दो हज़ार दो सौ चौबीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं और वहां अमवात की तादाद एक सौ चौदह है।
ऑन्टेरियो के प्रीमियर का कहना था कि सूबे में मुस्तकिल दूसरे रोज़ भी कोरोना वायरस के नए केसेस की शरह में कमी आई है। इसके पेश नज़र हम कह सकते हैं कि आवाम को इस हफ्ते अच्छी खबरें मिलेंगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस के केसेस में कमी का सिलसिला जारी है, जबकि इस दौरान सूबे के प्रीमियर की जानिब से रिटेल स्टोर्स, पार्क्स और कॉटेजेस को खोलने की खुशखबरी सुनाई है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि सूबे में मुस्तकिल दूसरे रोज भी कोरोना वायरस के नए केसेस की शरह में कमी आई है। इसके पेश नज़र हम कह सकते हैं कि आवाम को इस हफ्ते अच्छी खबरें मिलेंगी। वज़ीर आला का कहना था कि हालात काबू में रहे तो हम गार्डन सेंटर्स को खोलने का फैसला कर सकते हैं और उन सेंटर्स में काम करने वाले मुलाजमीन के लिए पाबंदियों में नरमी का इम्कान है। प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि आवाम को इस हफ्ते अच्छी खबरें मिलेंगी। उनका कहना था कि कॉटेजेस में रहने वालों को अब अपनी जगह पर जाने की इजाज़त दी जानी चाहिए। उनका मजीद कहना था कि हमें अब भी बहुत काम करना है, ताहम अब तक हमें जो नताइज मिल रहे हैं उनको देखते हुए हम आने वाले हफ्तों के लिए बहुत पुरउम्मीद हैं।
क्यूबेक हुकूमत की जानिब से मॉन्ट्रियल में कारोबारों को खोलने के लिए मज़ीद एक हफ्ते की तौसी की गई है। सूबे के प्रीमियर का कहना था कि शहर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफे का खदशा है, जिसकी वजह से शहर को अभी नहीं खोल सकते। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
क्यूबेक हुकूमत की जानिब से मॉन्ट्रियल में कारोबारों को खोलने के लिए मजीद एक हफ्ते की तौसी की गई है। सूबे के प्रीमियर का कहना था कि शहर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफे का खदशा है, जिसकी वजह से शहर को अभी नहीं खोल सकते। मॉन्ट्रियल के अस्पतालों में कोरोना वायरस के बढ़ते मरीजों की तादाद के पेश नज़र ये फैसला किया है। दूसरी जानिब असातिज़ा यूनियन और माहिरीन सेहत की जानिब से स्कूल खोलने के फैसले पर हुकूमत पर तनकीद की जा रही है। सूबाई हुकूमत मॉन्ट्रियल के अलावा दीगर इलाकों में एलिमेंट्री स्कूल खोलने का फैसला कर चुकी है। ताहम बच्चों को स्कूल भेजने का फैसला वालदैन पर छोड़ा गया है और स्कूल जाने की पाबंदी नहीं होगी। वाज़ेह रहे कि क्यूबेक हुकूमत की जानिब से पहले मॉन्ट्रियल में तिजारती मराकज़ को 11 मई से खोलने का ऐलान किया गया था। ताहम सूबाई दारुल हुकूमत में कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के बायस उनके फैसले पर शदीद तनकीद की जा रही थी।
क्यूबेक भर के रिटेल स्टोर सरकारी तौर पर खुल गए और आने वाले कस्टमर्स को खुश आमदीद कह रहे हैं। ये सूबाई हुकूमत की जानिब से सूबे में कारोबार के आगाज़ के लिए अव्वलीन इकदाम है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
क्यूबेक भर के रिटेल स्टोर सरकारी तौर पर खुल गए और आने वाले कस्टमर्स को खुशामदीद कह रहे हैं। ये सूबाई हुकूमत की जानिब से सूबे में कारोबार के आगाज़ के लिए अव्वलीन इकदाम है। स्टोर्स मालिकान को दोबारा खुलने के साथ इस गैर यकीनी सूरत हाल का सामना है कि आया सारिफीन वापस आएंगे या नहीं। बहुत सारे कारोबार उम्मीद लगाए बैठे हैं कि बाय लोकल कैंपेन जिसका आगाज़ क्वारंटाइन के दौरान किया गया था, क्या इसी तरह स्टोर से भी मुकामी मसनूआत की ख़रीदारी की जा सकेगी? मॉन्ट्रियल से बाहर के कारोबार जिनके अपने दाखिली रास्ते हैं, उन्हें प्रीमियर ने गुज़िश्ता मंगल को ग्रीन सिग्नल दिया था।
जब हुकूमत ने ऐलान किया था कि वो मई के महीने में आहिस्ता आहिस्ता कुछ मुलाजमीन को अपनी मुलाजमत पर वापस जाने का मौका फराहम करेंगे।
दुनिया की सुपर पावर कोरोना वायरस के सामने बेबस है। अमेरिका में कोरोना वायरस सत्तर हज़ार से ज़्यादा अफराद की जानें ले गया, जबकि मुतासरीन की तादाद बारह लाख तेरह हज़ार से तजावुज़ कर गई। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अमेरिका में कोरोना वायरस की मोहलिक तरीन वबा से 24 घंटे के दौरान 1015 अमवात हुई, जो एक महीने में यौमिया हलाकतों की सबसे कम तादाद है, जबकि मजमूई हलाकतों की तादाद उनहत्तर हज़ार से जायद हो गई। तफसीलात के मुताबिक दुनिया की सुपर पावर कोरोना के सामने बेबस है। अमरीका में कोरोना वायरस उनहत्तर हज़ार से जायद अफराद की जानें ले गया, जबकि मुतासरीन की तादाद बारह लाख बारह हज़ार से तजावुज़ कर गई। चौबीस घंटे के दौरान एक हज़ार पंद्रह अमवात हुई, जो एक महीने में यौमिया हलाकतों की सबसे कम तादाद है। न्यूयॉर्क में वायरस से सबसे ज़्यादा लोग मुतासिर हैं, जहां चौबीस हज़ार अफराद जान से गए। शिकागो में हलाकतें एक हज़ार हो गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि मुल्क भर में हलाकतें एक लाख हो सकती हैं। अमरीका में तहकीक दानों ने खतरे की घंटी बजा दी। माहिरीन का कहना है कि लॉकडाउन में नरमी के बायस मुल्क में यौमिया हलाकतें तीन हज़ार हो सकती हैं।
चीन ने अमरीकी इल्ज़ाम को एक बार फिर मुस्तरद करते हुए कहा कि अपनी नाअहली और बद इंतज़ामी का मलबा किसी और के सर ना डाला जाए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
चीन ने अमरीकी इल्ज़ाम को एक बार फिर मुस्तरद करते हुए कहा है कि अपनी नाअहली और बद इंतजामी का मलबा किसी और के सर न डाला जाए। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक चीन ने दुनिया भर में कोरोना वायरस फैलने के अमरीकी इल्ज़ाम को मुस्तरद करते हुए कहा कि ट्रंप इंतजामिया अपनी नाअहली से तवज्जो हटाने के लिए इल्ज़ाम तराशी पर उतर आई है। सदर ट्रंप और उनके वुज़रा चीन पर इल्ज़ाम लगाने के बजाय अपने मुल्क और कौम पर तवज्जो दें, जो नाकाफ़ी सहूलियात के बायस बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं। चीन की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में अमरीका की जानिब से कोरोना वायरस की वुहान लेबोरेटरी में तैयारी के इल्ज़ाम की भी सख्ती से तरदीद करते हुए कहा गया है कि अक़वाम मुत्तहिदा, आलमी इदारा सेहत और दीगर इदारों की जानिब से बारहा इनकार के बावजूद अमरीका अपनी हठधर्मी पर कायम है। कबल अज़ीं अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने दावा किया था कि चीन के वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी में कोरोना वायरस की पैदाइश के बारे में वाज़ेह शवाहिद मिल गए हैं, जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक इंटरव्यू में कोरोना वायरस के दुनिया भर में फैलाव का जिम्मेदार चीन को करार दिया था। दूसरी जानिब बैनुल अक़वामी मीडिया में ये बात भी सामने आई है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया कोरोना वायरस के मामले पर चीन के खिलाफ मजीद सख्त इकदाम करते हुए सनती दरामदात को रोकने का मंसूबा बना रही है। अमरीकी मनसूबाबंदी से मुंसलिक ओहदेदारों का कहना था कि इंतजामिया कोरोना वायरस से मुतालिक चीन के इकदाम पर सनती दरामदात रोकने के लिए एक मंसूबे पर काम कर रही है। ख्याल रहे कि डोनाल्ड ट्रंप ने हाल ही में नवंबर में होने वाले सदारती इंतखाबात के हवाले से चीन पर नए इल्ज़ाम लगाए थे, जबकि माजी में मुआशी तौर पर टैरिफ का नफाज कर चुके हैं।
कोरोना वायरस से अब तक दुनिया भर में छत्तीस लाख से ज़ायद अफराद मुतासर हो चुके हैं, जबकि हलाक होने वालों की तादाद दो लाख बावन हज़ार सात सौ बयालीस तक पहुँच गई है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कोरोना वायरस से दुनिया भर में अब तक दो लाख बावन हजार सात सौ बयालीस अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि मुतासरीन की तादाद छत्तीस लाख से तजावुज़ कर गई है। कोरोना वायरस से अब तक दुनिया भर में छत्तीस लाख छियासठ हजार नौ सौ अफराद मुतासिर हो चुके हैं, जबकि हलाक होने वालों की तादाद दो लाख बावन हजार सात सौ तक पहुंच गई है। दूसरी जानिब फ्रांस, इटली और स्पेन में योमिया कोरोना वायरस के बायस अमवात में खासी कमी आ गई है। इटली में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान एक सौ पचानवे, स्पेन में एक सौ चौंसठ, जबकि फ्रांस में एक सौ पैंतीस अफराद हलाक हुए। इटली में कल से मरहलावार लॉकडाउन में नरमी का आगाज़ हो गया है। पार्क खोलने की इजाज़त मिल गई है और लोग एक ही इलाके में अपने अजीज़ व अकारिब के यहाँ भी जा सकेंगे। बरतानिया में कोरोना वायरस के चार हज़ार नए केसेस सामने आए हैं और चौबीस घंटों के दौरान मजीद छह सौ इक्कीस अमवात रिकॉर्ड हुई। हुक्काम का कहना है कि अब बरतानिया इस पोजीशन में है कि वो test track and trace programme शुरू करे, यानी उन लोगों की शनाख्त और खोज लगाए जिनमें कोरोना की अलामात हैं। न्यूजीलैंड में भी पहली बार कोई नया केस रिपोर्ट नहीं हुआ, जबकि रूस में वायरस तेजी से बढ़ रहा है और हाँ एक लाख पैंतालीस हजार से ज़ायद अफराद में वायरस की तस्दीक हो चुकी है। पड़ोसी मुल्क भारत में भी एक ही दिन में मजीद चार हजार मरीज सामने आ गए, जिसके बाद मरीजों की तादाद छियालीस हजार से तजावुज़ कर गई है। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दोआन का कहना है कि मई के वस्त में शॉपिंग सेंटर्स, हेयर सैलून्स और चंद दुकानों को काम करने की इजाज़त दे दी जाएगी। गुज़िश्ता चंद हफ्तों से तुर्की के इकतीस शहरों में मुकम्मल लॉकडाउन और कर्फ्यू नाफिज है।
अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।